आज के इस video में मैं आपको batane wala हूँ set phone as default problem ठीक कैसे करें। अगर आप इस प्रॉब्लम से परेशान हो गए हुए हैं और दोस्तों आपको इसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो आप बिल्कुल सही video पे क्लिक किए हैं। इस video को अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों set phone as default का प्रॉब्लम जो है आपको कभी नहीं होगा। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं इस प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन क्या है और हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं, तो बस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखते रहिए। आज की इस video में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं आपके मोबाइल फ़ोन में ये प्रॉब्लम क्यों आता है और दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम तब आता है जब आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर दो तीन डायलर एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर ट्रू कॉलर इंस्टॉल कर लीजिएगा तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आ सकता है। या फिर कोई एप्लीकेशन ऐसा होता है जिसमें डायलर वाला बटन होता है, यानी कि डायलर वाला ऑप्शन होता है, वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद ही दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन के अंदर देखने को मिलता है। तो इसका सोल्यूशन तो दो है। पहला सोल्यूशन ये है कि आप उस एप्लीकेशन को डिलीट मार दीजिए तो दोस्तों आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और दोस्तों इसका दूसरा सोल्यूशन है आपके मोबाइल फ़ोन के सेटिंग से आपको इसको ठीक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से इस एप्लीकेशन को डिलीट नहीं करना, सेटिंग से जो है इसको सही करना, तो आपको एप्लीकेशन डिलीट करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। बस वीडियो को ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सिंपली आपको नीचे के साइड में जाना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप्स नाम का, कुछ इस प्रकार से आपके मोबाइल फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल सकता है। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने काफ़ी सारा ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैनेज ऐप्स का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी एप्लीकेशन होता है सबका सब एप्लीकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों सिंपली आपको ऊपर के साइड में यहाँ पे जो थ्री डॉट देखने को मिल रहा है इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है डिफ़ॉल्ट ऐप, सिंपली दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे आप देख सकते हैं डायलर लिखा हुआ है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रू कॉलर यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि मेरे फ़ोन के अंदर ट्रू कॉलर इंस्टॉल है। इस वजह से दोस्तों सेट एज डिफ़ॉल्ट वाला ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे जो है सिंपली आपको यहाँ पे फ़ोन का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों हमेशा फ़ोन पे ही सेलेक्ट होना चाहिए। अगर ये फ़ोन से जो है हट करके यहाँ पे या फिर दूसरा एप्लीकेशन पे टिक लगा रहता है तो दोस्तों आपका जो है मोबाइल फ़ोन में प्रॉब्लम होता रहता है। तो यहाँ पे मैंने सेटिंग को कर लिया। चलिए मैं आपको अब यहाँ पे दिखा देता हूँ हमारा सेटिंग सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, और दोस्तों हमारे फ़ोन के अंदर ये प्रॉब्लम ठीक हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पे सिंपली हम डायलर वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, यानी कि डायलर वाला जो एप्लीकेशन खोल लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा प्रॉब्लम ठीक हो गया और यहाँ पर से जो है set phone as default वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। मैं इसको एक मरतबा हटा देता हूँ और दोबारा से खोलता हूँ। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन के अंदर से ये प्रॉब्लम ठीक हो गया। कुछ इस प्रकार से आप भी ठीक कर सकते हैं।